Karnataka State Waqf Board में दोबारा यूनानिमसली इलेक्ट होने पर Gulbarga North MLA और silk board chairman Kaneez Fatima को यूथ लीडर Azeem Shaikh की जानिब से तहनीत कर मुबारकबाद पेश की गई है। इस मौके पर कनीज़ फातिमा के अलावा फराजुल इस्लाम, अहमरुल इस्लाम और जैदुल इस्लाम को भी Azeem Shaikh के साथ उमर फारूक, आजम पटेल और आलमदार जैदी की जानिब से मुबारकबाद पेश करते हुए खुशी का इजहार किया गया है। Gulbarga district minority president Naeem Khan की जानिब से एमएलए कनीज़ फातिमा के घर पर तहनीती प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें Azeem Shaikh एंड टीम ने भी खुशी का इजहार करते हुए मीडिया से बात कर कहा, Gulbarga North MLA और silk board chairman Kaneez Fatima पिछले बार भी Waqf Board member की हैसियत से औकाफ के मसाइल पर बखूबी काम किए हैं और अब दोबारा इन्हें Waqf Board का मेंबर बनाया गया है। इस बार इन्हें उम्मीद है कि कनीज़ फातिमा पहले से ज़्यादा वक्फ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करेंगी। इस मौके पर मजीद यूथ लीडर Azeem Shaikh ने क्या कहा, जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें।
Silk Board chairman North MLA madam Kaneez Fatima ji फिर से एक बार unanimously Karnataka State Board of औकाफ के मेंबर चुने गए हैं। इस मौके पे तमाम उनके चाहने वाले जनाब Gulbarga district minority president Naeem Khan के बुलाने पर सब लोग मैडम के घर पर आए और एमएलए मैडम कनीज़ फातिमा जी और फ्यूचर के एमएलए साहब फराजुल इस्लाम साहब की और किंग मेकर जैदुल इस्लाम साहब की गुलकुशी की गई। मैं इस मौके पे मैं एमएलए मैडम कनीज़ फातिमा जी को दिल की अमीक गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि जिस तरीके से पिछली बार उन्होंने तमाम Gulbarga या एच के Karnataka यानी कि कल्याण Karnataka के जितने भी प्रॉब्लम्स थे औकाफ के, वक्फ के, उन्होंने जिस तरीके से उसे हैंडल किए हैं, आने वाले वक्त में भी जिस तरीके से उन पर भरोसा जताया गया है, मुझे उम्मीद और यकीन है कि वो उसी तरीके से आवाम का काम करेंगे। मैं फिर एक बार एमएलए मैडम कनीज़ फातिमा जी को मेरी जानिब से और तमाम मेरे टीम की जानिब से मुबारकबाद पेश करता हूं और इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूं कि जब फिर से Karnataka गवर्नमेंट शफल होगी ढाई साल के बाद, मैं एमएलए मैडम कनीज़ फातिमा जी को मिनिस्टर के तौर पे देखना चाहूँगा। मैं ये तमाम कांग्रेस के लीडरान से भी बताना चाहता हूं कि जिस तरीके से एमएलए मैडम ने एमपी इलेक्शन में जिस तरीके से काम किया है, आप सभी बखूबी जानते हैं। वही वजह है कि फिर से उन्हें Karnataka State Board Board of Waqf का मेंबर बनाया गया। उसी तरीके से आप उन्हें मिनिस्टर बनाएंगे तो ये सिर्फ Gulbarga में नहीं, Gulbarga डिस्ट्रिक्ट नहीं, ये एच के रीजन पे उनका असर पड़ेगा और कांग्रेस पार्टी को जिस तरीके से वो मजबूत करते हैं और उसी तरीके से मजबूत करेंगे। मैं फिर एक बार तमाम यहाँ पे पहुंचे हुए नौजवानों का, लीडर्स का, कॉरपोरेट्स का, पार्टी के तमाम लीडरान का, सीनियर लीडरान का, सबका शुक्रिया अदा करते हुए अपनी बात को खत्म करता हूँ। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।
आज मैडम कनीज़ फातिमा साहिबा के घर पे एक तहनीती प्रोग्राम जो कि नईम खान साहब माइनॉरिटी प्रेसिडेंट की तरफ से रखा गया था, जिसमें तमाम कॉरपोरेटर्स और डिफीटेड कॉरपोरेटर्स और पार्टी वर्कर्स मौजूद थे। मैं मोहतरमा कनीज़ फातिमा साहिबा और फराजुल इस्लाम साहब को मैं दिल की अमीक गहराइयों से मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, जो कि Waqf board member nominate हुए हैं और मैं दिल की अमीक गहराइयों से ज़ैदुल इस्लाम साहब का भी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ।